नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi news. All Haryana private school संघ से जुड़े प्रदेश भर के स्कूल संचालकों ने शुक्रवार को सीएम सिटी में हल्ला बोला। सुबह से दोपहर तक स्कूल संचालकों ने सेक्टर आठ की राजपूत धर्मशाला में मीटिंग की। यहां सरकार द्वारा वादा खिलाफी किए जाने को लेकर रोष जाहिर किया गया। भाषणों में सरकार को जमकर कोसा गया। इसके बाद स्कूल संचालक प्रदर्शन करते हुए जिला सचिवालय पहुंचे। यहां सीटीएम को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा गया। प्रदेश निर्वाचन आयोग द्वारा रेवाड़ी नगर परिषद व धारूहेड़ा नगर पालिका चुनाव की घोषणा ने सर्द मौसम में राजनीतिक सरगर्मियों से गर्माहट पैदा कर दी है। चेयरमैन पद की दौड़ में शामिल सत्ताधारी दल समर्थक अपनी पार्टी का टिकट हासिल करने के लिए आकाओं के द्वार पर दस्तक शुरू हो गई है। भाजपा की तरफ से पूर्व चेयरमैन विजय राव की पत्नी निर्मला राव व निवर्तमान पार्षद जैलदार विनय यादव की पत्नी अनिता यादव के अलावा मार्केट कमेटी चेयरमैन गुरदयाल नंबरदार की पुत्र वधु का नाम खुलकर दावेदारों में लिया जा रहा है, जबकि 2019 के चुनाव में विधानसभा टिकट की दावेदारी करने वालों के अलावा रामपुरा हाउस के करीबी कई लोग गुपचुप तरीके से टिकट हासिल करने की कवायद में जुट गए हैं। haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी द्वारा निदेशालय सेकेंडरी शिक्षा haryana के निर्देशानुसार अध्यापक पात्रता परीक्षा दो व तीन जनवरी को करवाई जा रही है। यह जानकारी देते हुए बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर जगबीर सिंह एवं सचिव राजीव प्रसाद ने दी। उन्होंने बताया कि haryana अध्यापक पात्रता परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन शुल्क भरने की अंतिम तिथि चार दिसंबर निर्धारित की गई थी, जिसे बढ़ाकर दस दिसंबर कर दिया गया है। बोर्ड अध्यक्ष ने आगे बताया कि अभ्यर्थियों द्वारा पंजीकृत आवेदन व विवरणों में अपने नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जन्म तिथि, लिंग, जिले का नाम, आधार नंबर एवं लेवल टू व थ्री में विषय के चयन में 11 से 13 दिसंबर तक ऑनलाइन सुधार शुद्धि कर सकते हैं। इसके पश्चात ऑनलाइन आवेदन एवं शुद्धि की अनुमति नहीं होगी। haryana में कोरोना के आंकड़ों में भले ही कमी आई है, लेकिन मौतों का आंकड़ा बरकरार चल रहा है। शुक्रवार को सैंतीस हजार पाँच सौ तिरसठ सैंपल लिए गए, जिनमें से एक हजार छह सौ दो नए मरीज सामने आए। उन्नीस लोगों की मौत हुई है। प्रदेश भर में कुल पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा चौबीस हजार आठ सौ इकतालीस पहुंच गया है और दो लाख तेईस हजार नौ सौ तिहत्तर लोगों को अब तक डिस्चार्ज किया जा चुका है। मौसम में ठंड बढ़ने के साथ ही सोनीपत में शुक्रवार को सीजन के पहले कोहरे ने भी दस्तक दे दी है। पहाड़ों पर बर्फ जमने से अचानक मौसम में परिवर्तन आया है। मौसम में ज्यों-ज्यों ठंड बढ़ेगी त्यों-त्यों कोहरा भी बढ़ने की उम्मीद है। मौसम में ठंड बढ़ने व कोहरे से फसलों को लाभ होगा। मौसम विशेषज्ञों की माने तो एक सप्ताह बाद कुछ क्षेत्रों में बारिश या हल्की बूंदाबांदी के आसार हैं। दस दिसंबर तक मौसम साफ रहने और अधिकतम व न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना है। कोहरा छाने और ठंड बढ़ने से फसलों को फायदा होगा। ऐसा मौसम गेहूं की फसल के लिए रामबाण साबित होता है।
बीएड में दाखिला लेने के इच्छुक विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर है। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर सोमनाथ सचदेवा के निर्देशानुसार विश्वविद्यालय प्रशासन ने सत्र 2020-21 में बीएड में दाखिले के आवेदन की तिथि 10 दिसंबर कर दी है। उन्होंने बताया कि आवेदक अपने आवेदन में 11 दिसंबर से 12 दिसंबर के बीच साय पाँच बजे तक संशोधन कर सकते हैं। 14 दिसंबर को 12 बजे ओवरऑल मेरिट लिस्ट लगाई जाएगी। सोनीपत के सिंघू बॉर्डर पर शुक्रवार को 50 से ज्यादा किसान संगठनों की ओर से कोर कमेटी की बैठक हुई। यह बैठक छह घंटे तक चली। बैठक में फैसला लिया गया कि कल सरकार के साथ पांचवें दौर की बैठक होगी और बैठक में सबसे पहले कृषि कानूनों की वापसी का एजेंडा रखा जाएगा। इसके बाद ही बैठक आगे बढ़ेगी। वहीं कल ही पूरे देश में प्रधानमंत्री मोदी के पुतलों का दहन होगा। इसके साथ ही आठ दिसंबर को किसान संगठनों ने भारत बंद का भी ऐलान किया है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी हरियाणा में इस सत्र से ही master of physical education and sports कराया जाएगा। पहली बार शुरू हो रहे इस मास्टर कोर्स में 20 सीट होंगी, जिसके लिए 14 दिसंबर तक आवेदन कर सकते हैं। Master of physical education and sports की सीटों पर दाखिले के लिए आवेदन मांगे गए हैं, जिसमें आवेदक का बीपीएड, बीपीएस या बीएससी इन स्पोर्ट्स साइंस की डिग्री होना अनिवार्य है। आवेदकों की मेरिट सूची तैयार की जाएगी। इस मेरिट सूची के आधार पर ही दाखिले किए जाएंगे। इसके लिए ऑनलाइन तथा ऑफलाइन दोनों ही तरीके के आवेदन स्वीकार किए जाएंगे।